जय हिंद एवरीवन, जय हिंद टू ऑल डिफेंस एस्पिरेंट्स। स्वागत है एक बार फिर से आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज में मेरे साथ। My name is Abhishek और एक और क्वेश्चन आपका कम्युनिटी चैनल पर जो मिला होगा आपको, क्वेश्चन है NDA प्रीवियस ईयर का और आया हुआ है आपका 2014 2014 NDA 1 का क्वेश्चन नंबर 24 सेट ए। क्वेश्चन है आपका फिल इन द ब्लैंक से। क्या है? व्हेन द पुलिस अराइव्ड, जब पुलिस आई, द थीफ, यहां पर अवे से पहले आपका एक जो है गैप है, फिल इन द ब्लैंक है, वही वही आपको फिल करना है। तो जब पुलिस आई तो चोर डैश अवे, वैसे तो बहुत इजी है बट दूसरे वर्ड्स का मीनिंग जानना भी बहुत जरूरी है। पहला वर्ड है स्ट्रॉल, है ना, क्योंकि स्ट्रॉल का मतलब क्या होता है? सैर सपाटा, सैर करना। शाम के टाइम पे आप जो लेजर के लिए, है ना, मतलब अपना टाइम लेजर के लिए जो है स्पेंड करने जाते हैं, ऐसे घूमने निकल जाते हैं सैर पे, उसको बोलते हैं स्ट्रॉलिंग। तो अब चोर सैर करने तो जाएगा नहीं, है ना, <laughs> ये तो अंडरस्टूड है। फिर आता है हमारा मूव्ड, अब वहां पर अवे भी लग रहा है। देखो मूव अवे का हम कब यूज करते हैं? मूव अवे को हम यूज करते हैं जब कोई इंसान एक जगह से जाकर दूसरी जगह रहना शुरू कर दे, है ना। तो क्या बोलते हैं? To start live, to start living या to live in different place, different place, ठीक है। तो यानी कि वो क्या हो गया? मूव अवे हो गया। यहां से पहले भारत में रहता था या पहले यूपी में रहता था, अब वो महाराष्ट्र में रहने लगा, तो उस केस में हम यूज करते हैं मूव अवे का। अब ये वर्ड है गैलप, है ना। अब अगर आप वर्ड सर्च करेंगे तो मीनिंग निकल कर आएगा कि भाई गैलप माने भी तो भागना ही होता है, गैलप मांग का मतलब भी तो दौड़ना ही होता है तेज स्पीड से। तो यहां पर हमने रैन ही क्यों लगाए, हम गैलप क्यों नहीं लगाए, है ना, क्वेश्चन है। बट गैलप यूज कहां होता है? गैलप्स यूज होता है एक तो हॉर्स के लिए, और जो हॉर्स राइडर होता है उसके लिए यूज होता है जब वो अपने घोड़े को बहुत तेज स्पीड से भगाए तो उसको बोलते हैं गैलप, वहां पर यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि भाई she galloped her horse, she galloped her horse towards me, towards me. तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसने अपने घोड़े को बहुत तेज गति से मेरी तरफ भगाया, तो वहां पर इसको यूज करते हैं हम गैलप को, ठीक है। तो दैट इज द रीजन कि बाकी तीनों ऑप्शंस जो है यहां पर फिट नहीं होते हैं, बट आपको पता होना चाहिए इन फ्रेजेस का भी मीनिंग, है ना, क्योंकि जरूरी नहीं है कि एक ही चीज आपसे बार बार पूछी जाएगी, है ना। तो क्या हो जाएगा? द थीफ रैन अवे, चोर भाग निकला। Option number D will be your right answer. I hope you understood, I hope you got my point, है ना। चलिए, तो इसी तरह के वर्ड्स को जानने के लिए और इंग्लिश में फतेह हासिल करने के लिए इस बार अपने NDA के एग्जाम में फिर से मिलेंगे अगले क्वेश्चन में। जय हिंद, जय भारत।